नागदा पुलिस ने नकली नोट छापने वाले और मार्केट में नकली नोट चलाने वाली महिला को गिरफतार कर लिया मुगबिर की सुचना पर पुलिस ने महिला को गिरफतार किया साथ में पुलिस आईडी और पुलिस की वर्दी भी जब्त की है इसके साथ प्रिंटिंग मशीन और दो सो पांसो वा दो हजार के नकली नोट तथा साथ में दो पहिया मोटर साइकल वाहन भी जब्त किया और तल अभे कि 17 मार्च को पुलिस को सूचना मिली थी कि कोई महिला कई महिनों से मार्केट में नकली नोट चलाने का काम कर रही है प्रकाशनगर महले की है अपने आपको पुलिस वाली बनकर उसने रोब ज़ारना भी कुबूल किया है गिरफतार महिला नागदा के प्रकाशनगर महले की है जिसके पास से जो पुलिस वर्दी और आईडी मिली है उसमें बुलबुल परमार नाम छपा हुआ है महिला ने कबूल किया कि वो अपने आपको पुलिस वाली बता कर रोब ज़ारती थी 2020 को जरी महिविर द्वारा सूचना प्राप्त हुई थी कि मार्केट में एक लड़की जो की प्रकाशनगर में गरी नमबर चार में रहती है बुलबुल नाम है उसका उनकली नोट बनाके मार्केट में चला रही है गी इस सूचना पर से टी आई साहब ने मुझसे संपर्क किया और टी आई साहब ने सर्च वारंट मुझसे बोला कि इस प्रकार की घटना है सर्च वारंट चाहिए तो मेरे दोरा सर्च वारंट जाई किया गया और उसके उपरांट टी आई साहब ने जाकर के वहाँ पर दबिश्दी फोर्स के साथ महला बल भी उसमें था दबिश देने के बाद में उसके घर की तलाशी ली तो उसके घर में 100 रुपे, 200 रुपे, 500 रुपे और 2000 रुपे के नकली नोट मिले जिनकों की समक्ष गवाहों के साथ में विदी अनुसार जब्त किया गया, उससे पूश्टाश और की गई तो उसमें उसके जो कागज यूज करती थी, नभे के लगबा करीवन वो पेपर थे, जिसमें की वो नोटों को बनाने के लिए यूज करती थी, वहाँ प्रिंटर भी था, कलर्ट पिंटर था, जिसमें से निकालते थे, ये सारी चीज़ें उन्होंने जब करी, उसके बाद पूश्टाश और करी, तो उसमें उसने भर की तलाशी ली, तो एक वर्दी सरनिस्पेक्टर की, उसके घर पे मिली, और तलाशी में आईडी कार्ड, अपना पुल इस मोटसाइकल को उसने उजेन में, इंडौर में और नागदा में इसी मोटसाइकल चल कर वो जो नकली नोट बनाती थी, उसको मार्केट में दूद वाले को, ठेले वाले को सामान लेके उसको पैसे देते थे